हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। बात करेंगे uttarakhand प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में। तो बीएड वर्सेस बीटीसी के मामले को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट में 22 जनवरी 2024 को एक केस लगा हुआ है। 11 जनवरी 2024 को जो बी सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर आया था उसको आपने देख लिया होगा। उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की जो फाइनल ऑर्डर कॉपी आई थी उसमें आपने देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या-क्या मेंशन किया था। लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे 22 जनवरी 2024 को एक बीएड की तरफ से केस लगाया गया है। क्या इस केस की स्टेटस है और uttarakhand में ये केस किस तरफ से यहाँ पे महत्वपूर्ण है, उसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे जो केस लगाया गया है, यहाँ पे आप डायरी नंबर देख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट का, और केस लगाया गया है बीएड छात्र welfare association versus union of India, यानी बीएड छात्र वेलफेयर एसोसिएशन के द्वारा ये केस लगाया गया है सुप्रीम कोर्ट में। और इस केस की सुनवाई की डेट भी यहाँ पे निर्धारित कर दी गई है। जैसे आपने देखा होगा 22 जनवरी को ये केस सुना जाएगा। ये केस uttarakhand में किस तरीके से इंपॉर्टेंट होने वाला है बीएड अभ्यर्थियों के लिए, उसके लिए हम यहाँ पे इस केस के बारे में बात करेंगे। क्योंकि uttarakhand में छब्बीस सौ अड़तालीस और चार सौ इक्यावन पीआरटी भर्ती गतिमान है, जिसमें सरकार अभी असमंजस में है कि भर्ती प्रक्रिया को शुरू करे या नहीं करे। क्योंकि एमपी में आपने देखा होगा, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ आपने देखा होगा, और उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हज़ार जो बीएड अभ्यर्थी की जो भर्ती चली हुई है उसमें भी काफ़ी बीएड अभ्यर्थी लग चुके हैं, वो आपने केस का स्टेटस देखा होगा। तो इसी वजह से यहाँ पे uttarakhand शासन और शिक्षा विभाग इस भर्ती को अभी शुरू नहीं करना चाहती है, क्योंकि सरकार भी यही चाहती है कि इस गतिमान शिक्षक भर्ती में बीएड अभ्यर्थियों को यहाँ पे मौका मिले और जो आने वाली भर्तियाँ हैं उसमें तो बीएड परमानेंट बाहर है, आपको जानते हैं। अब ये केस uttarakhand के लिए किस लिए इंपॉर्टेंट है? ये केस जो लगाया गया है वो बीएड छात्र वेलफेयर एसोसिएशन के द्वारा लगाया गया है। उनका जो पहला पॉइंट है वो है कि जिन अभ्यर्थियों के द्वारा एनसीटीई का जो 2018 का गजट नोटिफिकेशन बनाया गया था, जिसमें बीएड को प्राइमरी के लिए पात्र बनाया था, उसके अकॉर्डिंग जिन अभ्यर्थियों ने यहाँ पे बीएड किया था उनका भविष्य में क्या होगा। साथ ही दूसरा स्टेटस है कि जिन अभ्यर्थियों का सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं बन पा रहा है वो अब आगे क्या करेंगे। ये महत्वपूर्ण बिंदु है इस केस के, जो कि बीएड छात्र वेलफेयर एसोसिएशन के द्वारा लगाया गया है और इस केस की डेट 22 जनवरी को रखी गई है। ये महत्वपूर्ण केस होने वाला है uttarakhand में, क्योंकि uttarakhand में जिन भी अभ्यर्थियों ने 2018 के गजट नोटिफिकेशन को देखते हुए बीएड किया होगा उनका अब भविष्य में क्या होगा, और जिनका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं बन पा रहा है बीएड में वो, अ, एलटी में या, अ, लेक्चरर में क्या करेंगे। तो इसी वजह से ये केस का लगा हुआ है, जिसमें उनके द्वारा जो मुख्य बिंदु है वो ये कहा जा रहा है कि जिनका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं बन पा रहा है या जिन्होंने एनसीटीई के 2018 के गजट नोटिफिकेशन को देखते हुए बीएड किया हुआ, उनको स्पेशल राहत मिले प्राइमरी भर्ती में यानी पीआरटी में। तो अब देखते हैं ये 22 जनवरी को ये केस सुना जाएगा। इसके अकॉर्डिंग अगर इनको राहत मिलती है तो uttarakhand में भी जिन अभ्यर्थियों ने इस तरीके से सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन ना बना होगा, जिन्होंने एनसीटीई के गजट नोटिफिकेशन को देखते हुए बीएड किया होगा, उनको राहत मिलेगी या नहीं मिलेगी ये 22 जनवरी को पता चलेगी जब सुप्रीम कोर्ट का केस यहाँ पे सुना जाएगा।
तो ये मैंने आपको बता दिया क्योंकि 22 जनवरी की डेट भी काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है आपको uttarakhand के बीएड अभ्यर्थियों के लिए। साथ ही 22 जनवरी को यहाँ पे गुड्डू सिंह की याचिका भी लगी गई है जो उत्तर प्रदेश से लगाई गई है, उसमें ऑनगोइंग भर्ती में बीएड प्रतिभाग करेगा या नहीं करेगा उसको लेकर यहाँ पे केस की सुनवाई होगी। तो उस दिन दो महत्वपूर्ण सुनवाई होने वाली है बीएड अभ्यर्थियों के लिए। साथ ही उस दिन की सुनवाई के लिए भी uttarakhand सरकार यहाँ पे इसी वजह से भर्ती प्रक्रिया भी शुरू नहीं कर पा रहे हैं। साथ ही जो एमपी का मामला है उसके लिए भी यहाँ पे गतिमान शिक्षक भर्ती को लेकर मध्य प्रदेश की सुप्रीम हाई कोर्ट में भी एक केस लगा हुआ है। अगर वहाँ पे बीएड अभ्यर्थी को पात्र बनाया जाता है इस भर्ती को लेकर तो uttarakhand में भी बीएड अभ्यर्थी को राहत मिल सकती है गतिमान शिक्षक भर्ती में। और uttarakhand सरकार खुद ये चाहती है कि बीएड अभ्यर्थी को प्राइमरी में मौका मिले, क्योंकि uttarakhand सरकार भी हाई सुप्रीम कोर्ट में बीएड की तरफ से यहाँ पे गई हुई थी सुप्रीम कोर्ट में कि उनको राहत मिले। अब 22 जनवरी को क्या अपडेट आता है उसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे 22 जनवरी को। बाकी 11 जनवरी को जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया था उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने ऑनगोइंग भर्ती के लिए बीएड अभ्यर्थियों के लिए इनवैलिड माना था। साथ ही 2018 के एनसीटी के गजट नोटिफिकेशन को रद्द करते हुए ऑनगोइंग भर्ती में बीएड को लिए बीएड को पात्र नहीं माना था। अब जो भी अपडेट आएगा 22 जनवरी को उसको आपको बता दिया जाएगा। आप चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।